क्या नाम है आपका चाचा?
मोहम्मद कलामुद्दीन।
क्या नाम है?
मोहम्मद कलामुद्दीन।
कहाँ के रहने वाले हो आप?
बिहार के।
बिहार के कौन से जिले से?
छपरा जिला।
छपरा जिला के हो आप? छपरा के तो वहाँ के बहुत बड़े सुपरस्टार निकल गए हैं भोजपुरी में, खेसारी लाल यादव। जानते हो आप वो भोजपुरी गाने गाते हैं?
जी, खेसारी लाल के तो जानते हैं, बाकी हम जी, बाकी हम ठीक है, ठीक है।
khesari lal yadav. हाँ ठीक है ना? हाँ सही आईब कि ना आईब?
हाँ हाँ हाँ।
हाँ वहीं के हैं आप? तो बांसुरी कब से बेच रहे हैं आप?
बांसुरी तो लगभग लगभग 28-30 बरस से बेचते हैं।
30 बरस हो गया आपको?
नहीं नहीं, 25-30 बरस हो
25 बरस। तो सब मेले में जाते हैं कि बस यही कुंभ वगैरह?
जी, सब मेले में जाते हैं जी।
सब मेले में जाते हैं। तो ये जो बांसुरी है आप खुद अपने हाथों से बनाते हैं?
जी, ऐसे मेला हम लोग करते हैं, पचमढ़ी मेला
हाँ हाँ
पिपरिया के पास। इसको बाद वहाँ से हम लोग निकल जाते हैं भोपाल, भोपाल से जयपुर, कैसे खाटू बाबा का मेला, खाटू खाटू श्याम बाबा का मेला, हाँ खाटू श्याम बाबा का।
हाँ। खाटू श्याम, खाटू श्याम।
वहाँ से निकल जाते हैं केला देवी माई के पास, करौली, करौली जी। उसके बाद हम लोग घर चल जाते हैं जी जी।
मतलब आप घूमते रहते हो हर जगह मेला मेला में, कमाई हो जाती है आपकी ठीक ठाक?
और भगवान की मर्जी से जो मालिक देते हैं वही पर, उसी लिए अपने बाल बच्चा खिलाते हैं
आपका ये खानदानी व्यवसाय है? आपके पिताजी, दादा, परदादा भी करते थे?
जी जी जी, खानदानी व्यवस्था जी।
खानदानी है, तो आपके बच्चे भी यही करते हैं?
बच्चा है हमारा तो एक ठो है, उस बच्चा, हाँ कुछ नहीं
छोटा है। भोजपुरी आवेला रो रखे आवेला भोजपुरी।
जी, आवेला तो
ये कल्पना जी गाना शायद था ना, देवरा तोड़े के लिए कुछ ऐसा गाना था ना, यही गाना है ना?
जी जी जी।
तो आपको बांसुरी बजानी भी आती है?
नहीं, वो उतना कोई खास नहीं आता है, झूठ बोलने नहीं, झूठ बोलने से क्या फायदा।
उतना खास नहीं आता। जब कोई लेने जैसे आपके पास बांसुरी आता है, जैसे मान लीजिए मैं आया, ये बांसुरी दीजिए, तो बोलता होगा बजा के दिखाओ, तो आप उसको बजा के दिखाते हो।
जी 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 जी
तो इतना तो आपको आना पड़ेगा, तभी तो आप कस्टमर को इम्प्रेस कर पाएंगे।
जी जी जी।
बच्चे आते होंगे छोटे छोटे यार। अच्छा कैसे कैसे बेचते हो, कितने पैसे का ये है?
छोटा वाला समझिए कि 10 के और 15 का है, बड़ी वाली 20 के, 25 के, 15 के जी, बड़ी वाली है।
अच्छा सबसे महंगी वाली बांसुरी कौन सी है? दिखाइए कौन सी बांसुरी सबसे महंगी दिखाइए, जो सबसे महंगी बेचते हैं, सबसे महंगी वाली बांसुरी आपकी।
ये वाला जो है 25 रुपया 30 रुपया।
ये कितने का है? अच्छा, तो देखिए ये मतलब जैसा ग्राहक मिल गया, किसी को 25 रुपए में बेचते हैं, किसी को 30 रुपए में बेचते हैं, और ये 10 रुपए की बांसुरी है।
जी
और इनका खानदानी पेशा है, 25 साल से कर रहे हैं, इनके बाप दादा भी यही करते आ रहे हैं।
जी जी, वो परदादा तक ले करते आए हैं और आ गया लोग।
तो ये आप घर में ही मैन्युफैक्चर करते हैं, बनाते हैं।
जी।
अच्छा, क्या खर्चा पड़ता है आपका अगर ये बांसुरी आपको एक बनानी है, क्या खर्चा पड़ता है?
ये सब लोग ये बाबू साहब लोग मंगाते हैं, उससे हम लोग लेते हैं 2, 4, 5 बोरी, और उससे बना बना के हम लोग।
हाँ, ये लकड़ी किस चीज़ की है, कौन सी लकड़ी है?
बांस का है, बांस के।
अच्छा, ये बांस की लकड़ी, सारी बांस की लकड़ी से बनती है।
जी जी, सारी बांस के लकड़ी की बनती है।
हाँ,
ये सब आसाम से आता है, गुवाहाटी से, गुवाहाटी सिलचर।
गुवाहाटी आसाम से आता है। अच्छा, तो वहां से आता है, फिर आप लोग बनाते हो।
जी, वो सब बाबू साहब मंगाते हैं, उससे हम लोग 2, 4, 5 बोरी लेके बिक्री करते।
हाँ, अच्छा, आपके भी कोई ठेकेदार हैं?
जी, वो हम लोग बना के बिक्री करते हैं, पैसा हो जाता है तो उनको दे देते हैं।
अच्छा अच्छा, मतलब काम वो करते हैं, तो बना बना के आपको बेचने के लिए देते हैं।
हम वो पाइप मंगाते हैं आसाम से, गुवाहाटी से।
हम्म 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 हम्म
अब उस उनसे लेके हम लोग बनाते हैं, अपना बाल बच्चा खटते हैं, अंडे अंडे बच्चे।
अच्छा, हाँ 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 हाँ, अच्छा अच्छा, आपको और कोई धुन बजानी आती है?
हाँ, और इसको हम लोग अपना बेचते हैं।
आज आपको CHARCHAA का बहुत बड़ा परिवार देख रहा है, कोई धुन ऐसी बजाइए। गदर पिक्चर है कि घर आजा परदेसी, गदर पिक्चर, sunny deoil अमीषा पटेल।
जी हाँ,
हाँ, मतलब पिक्चर भी आप देखते हैं तो कैसे गाने सुनते हैं आप?
नहीं पिक्चर नहीं देखते हैं बाबू, रोजी को अरे ऐसा ही बजाते बजाते।
सुनते होंगे एक आध बार ना, जब तक आप धुन सुनोगे नहीं बजाएंगे कैसे?
जी हाँ, तो ऐसा ही लोग बजाता है तो हमको ध्यान में पड़ता है कि ऐसे ऐसे, इसलिए ना बोल रहे हैं।
मिलेगा नहीं जब तक गीत सजेगा ही नहीं,
जब तक सुन नहीं मिलेगा।
जब तक गीत बनेगा ही नहीं।
चलिए, वैसे मैं आपको बता दूं कि कोई भी मेला जहां बांसुरी ना मिले, जहां बांसुरी आप जैसे भाई ना मिले, वो मेला बेकार है।
अगर बांसुरी बेचने वाले ना मिले, देखो छोटे छोटे बच्चे खड़े हैं यहाँ पे, खड़े बहुत लोग खड़े हैं और बांसुरी खोजते ही मैं, इसलिए मैंने आपको देखा था, मैं रुक गया, बोला कहाँ से लेते हो, क्या फ़ायदा होता है, धूप में खड़े हो, कैसे आपका सर्वाइव हो रहा है?
जी जी देखिए बाबूजी, हम लोग के अंडे बचा खट के माल भेजवाया यहाँ पर, अब मेला कोई भी नहीं लग रहा है। हम लोग क्या खाएंगे क्या नहीं करेंगे रोजी।
तो वृंदावन में भी तभी मेला चालू हो गया कुंभ।
अरे वृंदावन हम लोग नहीं जाएंगे, इधर हम लोग पचमढ़ी जाते थे, और ये खाटू श्याम बाबा के मेला जाते थे, केला देवी माई के मेला जाते थे। वो मेला बोल रहे हैं लोग कि नहीं लगेगा।
अच्छा ये बताइए, आपको क्या पुलिस प्रशासन वगैरह भी परेशान करता है क्या? पैसे से लेते हैं आपसे?
नहीं नहीं
कोई नहीं लेते, हफ्ते हफ्ते वाला परेशान तो नहीं करते ना?
नहीं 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 नहीं, वो सब नहीं जी, नहीं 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 बाबूजी, वो सब जी।
ऐसा नहीं होता कि बेच रहे हो 50 रुपये 100 रुपये तो किसी भी मेले में? अच्छा, कोई तंग तो नहीं करता? जैसे कि आप परदेसी हो, आप छपरा बिहार से बिलोंग करते हो, अब ये यूपी है, आप यहाँ आ गए, परेशान तो नहीं किया जाता?
जी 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 नहीं नहीं, परेशान तो नहीं किए जाते हैं। हाँ, आपसे झूठ क्या है बोलते हैं कि हमको मारते हैं लोग, पीटते हैं लोग, ये झूठ बोलो पाप चीज है।
परेशान नहीं किया जाता ना? हाँ जी, नहीं सही बात नहीं, झूठ नहीं बोलना है, जो सच सच है वही बताना है।
अब समझिए कि ये मेले है तो जहाँ धक्का धुक्की लगेगा वहाँ प्रशासन बाबू है, वहाँ तो हटेबे करेंगे लोग।
हाँ,
झूठ क्या बोलना है, जो कि गलत बोलेंगे तो बोलिए।
सही बात है, सही बात है, सही बात।
शासन भी तो अपने विचारधारा से हटाएगा। जब रोड जाम हो रही है तो दुकानें आगे पीछे तो करना पड़ेगा।
जी हाँ, वो तो करना पड़ेगा, कानून व्यवस्था बनानी पड़ेगी। आप क्या करते हैं भैया यहाँ पे?
मैं दुकान लगाता हूँ इंगोर रोरी की।
किस चीज़ दुकान है आपकी?
इंगोर रोरी की।
अच्छा, वो कलर वगैरह बेचते हैं आप।
हाँ,
आप कहाँ के रहने वाले हैं?
डबरा।
डबरा के रहने वाले। तो आप भी काफ़ी दिनों से यहाँ रुके हैं, महीनों भर से?
मैं 4 साल से मेले कर रहा हूँ।
4 साल से मेला आप भी कर रहे हैं। चलिए ठीक है, देखिए यहाँ पे सब भाई कहीं कहीं से आए हुए हैं और प्रयाग की धरती यहाँ पे कुंभ मेले में अपना जीवन यापन कर रहे हैं। गंगा मैया ने सबको अपनी गोद में समाहित कर रखा है। सिर्फ वही नहीं है जो आके नहा के चला जाता है, बल्कि वहाँ वो भी हैं जो अपना पेट चला रहे हैं, अपने परिवार का पालन पोषण कर रहे हैं। तो ये मेला सिर्फ एक तीर्थ स्थल ही नहीं है, बल्कि जो गरीब और तबके के लोग हैं उनका पेट पालन करने का भी एक क्षेत्र है। सिर्फ इसे ये नहीं कह सकते कि ये तीर्थ स्थान है, यहाँ पे आके नहा के अपने पाप खाली धोके चले जाओ। यहाँ पे ऐसे लोग भी हैं, मैं बोलूँगा कैमरा में दिखाएं, देखिए भाई हमारे खड़े हुए छपरा बिहार से बिलोंग करते हैं, मेला मेला घूमते हैं, किसके लिए घूम रहे हैं?
बच्चा खट के ऐसे समझिए कि बांसुरी वासुरी भेजा है कि मेरा बाप कमाएगा तो हम लोग खाएंगे, और कोई आगे लगे अपना पैसा इसको और ही देंगे।
चलिए देखिए ये भाई है छपरा से बिलोंग करते हैं, लीजिए आपकी बांसुरी। आज आपका धंधा वंधा हुआ, काम धाम हुआ?
अभी तो नहीं धंधा हुआ है, समझिए कि
अब मेरे तो बच्चे नहीं है, नहीं मैं भी 2-4 खरीद ही लेता, लेकिन चलिए गंगा मैया के गोद में आए हुए हैं आप, आपका काम धाम बढ़िया हो।
कोई बात नहीं है बाबूजी, कोई बात नहीं है, हमारा तो धंधा है, कहीं बिक्री होगा कहीं नहीं बिक्री होगा, तो उसी में अब ईश्वर ने भगवान ने अल्लाह मालिक ने,
चलिए ठीक है, आइए मैं आपको अपने पैसे से एक गिलास जूस पिलाता हूँ। नहीं आइए, मैं बांसुरी नहीं खरीदता, एक गिलास जूस पिलाते हैं, साथ में पीते हैं, फिर कंटिन्यू करेंगे, ठीक है।
कोई बात नहीं।
चलिए आइए, धन्यवाद, बने रहिए चर्चा के साथ।